मल्टिपल ग्रुफ औफ पिक्चर्ज गा एक सिंगल पिक्चर्ज करते हो जैसे मैंने आपको अभी समझा है कभी-कभी तो फोटोग्राफर्स लोग 50,000 इमेज शूट करके उसको एक सिंगल इमेज में स्टैक करते हैं ताकि वो डीटेल आपको आप अगर आप गूगल पे सर्फ करोगे किसी एक यंग्स्टर नहीं किया है वो चीज फिफ्टी थाउजन पिक्चर्ज लेके उनको एक सिंगल इमेज में स्टैक किया है तो सोचो उस इमेज का डीटेल क्या रहेगा तो वो वाली चीज भी आप पिक्सल शिप शूट में कर सकते हैं आपके पास अगर टेली फोटो लेंस है तेली फोटो का मतलब 180-600 भी अगर आपके पास है 180-600 lens अगरे आप यूसतर रहो और आपने आपका का मेरा ट्राइपॉड पर लगा या हुआ है कर से ट्राइपॉड पर लगा के आप जब वो इमेज लोगे ये कैमेरा मैक्जिमम स्ट्टी टू इमेज लेगा ठीक है ग्रूप पिक्चर से 32 इक्विपमेंट ढूनने से आपके कैमेरे में ही वो फीचर है आप यूज़ कर सकते हो तो यह तो आपका क्रियेटिविटी है कि वो पिक्चल शीफ शूट को आप किस तरह से यूज़ कर रहे हो आप मेंने जो जो बताये आपको वही फोटो के लिए यूज़ कर रहे हो याँ और भी आपका क्रियेटिविटीवनेश लाने के लिए फोटो यूज़ कर रहे हो, कोई पोड़ेट का भी एक फोटो ले ले चेहरे का बहुत जाधा डीटेल वाला तो वह भी work कर सकता है पोट्रेट्स भी उसमें यूज हो सकते, बस चैलेंज है कि आपका पोट्रेट्स स्टिल होना चाहिए, वो नमबर ओफ फ्रेम्स ले रहा है, हर फ्रेम में स्टिल आना चाहिए, अगर आपका वो हलता है, सब्जेक्ट या फिर कैमेरा, वो इमेज आपको एक नहीं बना के दे सकता, ठीक है, तो पिक्सल शिफ्ट शूट आ गया, फिर इसमें आटो फोकस वी आर ओप्शन है, आटो फोकस वी आर सुना है किसी ने, नहीं, स्टाबिलेजेशन, सुना है, क्या करता है स्टाबिलेजेशन, स्टिल वीडियो और फोटो के लिए वो काम आता है, तो फॉर बहल आभी हम बोलेंगे, क्या बाकी जितने भी कैमेराज है, आज मार्केट में, उनका स्टाबिलेजेशन कहा काम करता है, सेंसर के, सेंसर के सेंटर में काम करता है, सभी स्टाबिलेजेशन, ये फॉर एक्जेम्पल आपका सेंसर है, तो सेंसर के सेंटर में काम करने का काम क अगर focusing point रहका पूरा stabilization वो area में काम करेगा तो for example ये right upper corner में भी आपका अगर focusing point आपने place किया हुआ है तो पूरा stabilization आपका upper right corner में काम करेगा सिर्फ center में कामना करते हुए वो ये करेगा और आपको choice है on and off मतलब आपने off किया तो बाखी सभी cameras के जैसा वो center में काम करेगा देन अगर वीडियो के लिए देखते हैं तो मैंने जैसे बताया 4K 120 fps तक maximum ये शूट करता है, 6K 60 fps पे शूट करता है और Full HD में ये 240 fps तक के आपको शूट करके दे सकता है, super slow motion जिसको हम बोलता है, एक होता है slow motion एक होता है super slow motion, slow motion आपका 4 times होता है और super slow motion 8 times, तो 4 times में वो कितना होगा frame, normal frame rate क्या होता है video का, 24 x 4 100, 24 ये 30 ये normal frame rate होता है video का, जो हम cinema पे ये इस पे देखते है 24 ये फिर 30 होता है, तो into 4, 30 into 4 120, तो 120 fps मतलब 4 times slow हो गया आपका और 8 times slow करना है तो 240 fps तो ये maximum 240 fps भी shoot करके दे सकता है, तो अभी और अगर आप देखोगे इसमें पहले क्या जो Z6 2 था वो आता था 8 bit, internal 8 bit उसमें maximum आप shoot कर सकते है, ये camera में आप internal 12 bit भी video shoot कर सकते हो, internal आप पहले वाले cameras में log भी inbuilt नहीं था, उसके लिए external recorder लगाना पड़ता था तब जाके आप log shoot कर सकते थे, आज ये camera में internally log shoot करेगा हो without any external recorder, आपको कोई external recorder required नहीं है जब आपको log shoot करना है, और ये 8 bit, 10 bit, 12 bit, तीनों options आप select कर सकते हो, for example आप एक छोटा सा wedding या चोटा सा बड़े party shoot कर रहे हो, आप 12 bit का video करोगे क्या, नहीं क्यों, वो project उतना बड़ा ही नहीं न, आपको 12 bit उदर required ही नहीं, आप उस footage को बाद में theater release या वो plan कर रहे हो, ऐसा अगर कुछ shoot करना है, जो सर ने दिखाया, documentary shoot कर रहे हो, वो documentary आगे चलके या फिर short film shoot कर रहे हो, आगे चलके सब के सामने present करने वाले हो theater में, उस time पर आप 12 bit shoot कर सकते हो, मतलब बड़े project जो है, उन सब बड़े projects के लिए ही 12 bit use हो सकता है, इसा नहीं क्या आप बड़े party कर रहे हो, बड़े party में 12 bit किया, नहीं, 12 bit का अगर वो video है तो उसको required है कि आपका machine भी उतना strong चाहिए, जो editing machine है आपका वो भी उतना strong चाहिए, तो फिलाल के लिए अगर आप बड़े कर रहे हो तो 8 bit कर सकते हो, wedding कर रहे हो तो 10 bit कर सकते हो, mostly अभी photographers use कर रहे है 10 bit, bits में फरक पता है आपको क्या होता है, 8 bit, 10 bit, 12 bit क्या करता है, आपको पता है, बाकी पता है, ठीक है मैं बता देता हूँ, bits क्या होता है ना, photo के लिए भी और video के लिए भी, JPEG का photo आपको 8 bit पे shoot होता है, और raw का photo आपको, 14 bit, raw का image आपको 14 bit color shoot कर के दे सकता है, तो bits में क्या फरक है, for example 8 bit में जब आप shoot कर रहे हो, major 3 colors कोन से अपने, R, G, B, ठीक है, तो red color है, तो 8 bit में क्या होगा, red color के 256 shades camera देख सकता है, कितने, 256 एक color के, लब red के 256 shades, green के 256, and blue के 256 बास, ठीक है, 10 bit में क्या होगा, वही shades बढ़ जाएंगे, for example red color आपको देगा, 1024 shades देख सकता है camera, green भी 1024 shades, blue भी 1024 shades, for example, अब यह कौन सा color है, और यह, दोनो red है, shades अलगे, तो for example, अगर कम बीट का camera रहेगा, और आपने इस photo का photo लिया, या फिर ऐसे scenario में photo लिया, तो कम बीट का camera क्या करेगा, या फिर आप JPEG पे भी shoot कर रहे हो, तो क्या करेगा camera, यह color और यह color को same दिखाएगा, वो अलग-अलग shade define ही नहीं कर पा रहा है, समझ रहे हो नब, simple बोल रहा हूँ न मैं, sir simple बोल रहा हूँ न, तो यह जो दो अलग-अलग shades है, जब आपका camera कम बीट पे आप use कर रहे हो, for example, JPEG पे shoot कर रहे हो, तो हो सकता है कि आपका camera, यह shade और यह shade same दिखाए, क्यूंकि वो capable ही नहीं है, उतने colors को, shades को define करने, right, जब आप higher beat वाला camera या फिर raw पे shoot करोगे, सब professionals जो photographer से raw क्यों shoot करते है, यही एक चीज़ के वज़े से, raw shift color के लिए बाकी भी और चीज़े है, dynamic range इसमें add होता है, colors add होता है, but main चीज़ आपका क्या होता है, colors, तो जब आप higher beat वाला या फिर higher beat format जब यूज़ करते हो, तो camera आपको अच्छे से, शब shades अलग-अलग define करके देता है, right, तो higher beat यूज़ करने का फाइदा पता चला आपको, simple है, तो इसमें 8 bit, 10 bit, 12 bit, 3 bit आप चूज़ कर सकते हो, आपको क्या करना है, right, यह photo में आपको 8 bit, अभी एक नया format भी introduce किया निकोन नहीं, पहले के cameras में सिर्फ 8 bit JPEG, और 14 bit RAW, अब RAW बहुत से लोग यूज़ नहीं करते थे photographers, क्यों? RAW यूज़ नहीं करने का reason क्या था? Space, वो data जादा लेता था, ठीक है, RAW वाला image data जादा लेता है, तो photographers ठीक है, मुझे नहीं चाहिए उतना detail वाला image, मैं JPEG पे शूट कर लेता हूँ, बट वहाँ पे उनके colors lose हो रहे, वो यह ध्यान में नहीं रखते है, तो Nikon ने HEIF बोलके एक format introduce किया, आप HEIF format क्या है? RAW और JPEG के बीच का एक format, जो आपको 10 bit के details दे सकता है, बेटर है ना? RAW का उतना file size भी नहीं और same, HEIF यह जो photo है, यह file size आपका लेगा same as JPEG, मतलब उसका file size JPEG के इतना ही रहेगा, बट आपको 10 bit से color दे रहे, तो आपके पास अब 2 option है, JPEG यह HEIF कौन सा use करोगे आप? Q, colors better मिल रहे है, बट file size उतना same ही ले रहे है camera, तो इसमें वो भी option है आपको, मतलब 8 bit का JPEG, 10 bit का HEIF, 14 bit का RAW, ऐसे आप तीनों भी चिलेक करके photo ले सकते हो, तो वीडियो में भी वैसा ही है कुछ, ठीक है, अब log एक चीज होती है, log किस-किस को पता है? आपको पता रहेगा, ठीक है, Q यूज करते हैं log, log shoot करने के बाद क्या कर सकते हो आप? Color grading आप कर सकते हो, ठीक है, अब log एक अलग चीज है और raw एक अलग चीज है, मतलब photo का raw नहीं, वीडियो का raw, तो raw वीडियो में क्या कर सकते हो आप? जैसे raw photos में आप सब values को change कर सकते हो, सेम उसी तरह, वीडियो में भी सब values को आप change कर सकते हो, जब आप raw shoot कर सकते हो, जो भी बड़ा project अग रहेगा, जो भी cinematographic proper way से use कर रहेगा, वो normal format में कभी video shoot नहीं करेगा, ठीक है, वो raw में ही footage shoot करेगा, फिर उसका editor उसको उस तरीके से edit करेगा, raw में shoot करने के बाद उस editor के पास जादा से जादा options रहेंगे, उसको अच्छे तरीके से edit करने का, अगर normal footage या normal photo रहता है, तो उसको एक limit रहता है, वीडियो edit करने का, बड़ जब आपको raw पुरा मिल जाता है, for example, मैंने आपको biriyani serve की, आपको sauce दिया, lemon दिया, वो सब चीज़े दिया, salt है, तो आप क्या customize कर सकते हो, अगर उस बीडियानी को लेके, maximum, sauce दाल के खा सकते हो, थोड़ा सा नमक कम ज्यादा है, तो नमक दाल सकते हो, और lemon दाल सकते हो, उसको सोड़ा सोर कर सकते हो, बस इतना ही customize, अगर मैं पूरा बीडियानी का सामन RAW आपको दे रहा हो, तो क्या कर सकते हो, आप आपके तरीके से बना सकते हो, उसको कैसे आपको बनाना है, एक just understanding के लिए यह example दिया मैंने आपको, आप आपको कैसे चाहिए, जादा थीका खाते हो, कम खाते हो, तो वो आपके हिसाब से आप बनाऊगे, तो यह होता है, जब RAW इमेज आपको मिलता है, उस RAW इमेज को लेके आपकी मरदी आपको क्या करना है, पीछे जो sky का tint blue दिख रहा है, उसको blue रखना है या उसको red करना है या orange करना है, वो सभी चीजे आप control कर सकते हो, JPEG image already processed image होता है, JPEG का image already processed image है तो उसमें आप ज्यादा editing नहीं कर सकते हो, camera already processed करके देख रहा है, बहुत से टाइम पे आपने अगर shoot किया रहेगा, RAW का जब photo shoot कर रहे हो तो यार अच्छा नहीं दिख रहा, JPEG का shoot कर रहे तो आच्छा दिख रहे है, क्यों? RAW के images में आपको grains दिख रहे है, या फिर वो image अच्छा ही नहीं निकल रहा है, जबके आप JPEG ले रहे तो आच्छा दिख रहे है, क्यों ऐसे? JPEG का image already processed image रहता है, लब camera inbuilt उसको process करके आपको present करता है, तो grains होगे रहे रहे रहेंगे, वो हटा के सब level brightness होगे रहे, वो सब adjust करके आपको image present करता है, जहांकि RAW का image जैसे आपने shoot किया as it is वैसे image आपको वो देगा, simple, ठीक है, तो अभी और इसमें देखोगे तो variable angle LCD दिये हुआ है, AI के इसमें दो tools है, add करना चाहूंग, AI के tools मतलब अभी for example, एक है skin softening, दूसरा है PIV, portrait impression balance, किसी को पता यह features नहीं, skin softening क्या करेगा, आप skin softening आप बोलो गया रहे, वो तो मैं software में भी कर सकता हूँ, या फिर मेरे phone में भी, मैं skin softening वाला image soft करके photo ले सकता हूँ, तो मुझे soft image मिलेगा, right, बट इसमें फिर अलग क्या रहेगा, यह feature इसमें पूरा AI based है, AI क्या करेगा, AI वो tool क्या करेगा, आपकी को soft करने का काम करेगा, normally दूसरे cameras में या आपके mobile में क्या होता है, जब आप skin softening करके photo ले रहे तो entire image को soft कर देता है, जिसमें आपको eyebrow detail, male model है तो mustache detail यह lost हो जाते है, मतलब वो भी soft कर देता है camera या mobile, इसमें वो smartly सिफ skin को detect करेगा, और बस वो skin detect की हुए areas को ही soft करेगा, बाकी detail आपको as it is मिलेगा, जा eyes, eyes के lashes, eyebrows, mustache, यह सभी details as it is आपको present करेगा, सिफ skin को soft करेगा, same is with PIB, PIB is portrait impression balance, PIB भी same करेगा, अभी आपको एक bride है, उसका face का color tone change करना है, क्या करोगे आप? क्या करोगे? आप basic चीज़ है बहुत, tone, किसी चीज़ का tone change करना है, तो क्या करोगा आप photo लेने के पहले ही? Kelvin, Kelvin को जो graph होता है उसमें जाके जो desired आपको tone है, वो change करोगा, उसमें challenge क्या है दोस्त? जब आप वो tone particular select करोगे, तो entire image में वो tone होगा, for example, pinkish tone आपने select किया, तो entire image आपको pinkish दिखेगा, राइट? है न, इसमें क्या होगा? PIB में, सेम वो शिर्फ skin tone detect करेगा, और बस वो skin का ही tone change करेगा, बाकी सब चीजे as it is रखेगा, ब्राइट ने अगर यार बहुत पैसे दाल के एक particular color shade, उसके शादी के लिए color shade का dress उसने choose किया है, और बाद में आप उसको photo में खराब कर दे रहो, उसके skin tone को adjust करने के लिए उसके कपड़े का color भी change अगर हो रहा है तो वो तो नाराज हो जाएगी ना आपके, क्या मैंने इतने पैसे दाल के particularly वो tone select किया था, वो shade select किया था और आपने उसको खराब कर दिया, मुझे वो नहीं चाहिए, मुझे as it चाहिए, फिर से आपको वो editing या वो सब करना पड़ेगा, whereas in P.I.B. सिर्फ skin tone को change करेगा, अगर आपको करके देखना है तो हम करके देख सकते है वो feature, तो यह AI के दो tool भी इसमें आपको दियो है, यह वाला जो feature है यह video में भी काम करेगा, फोटो में भी काम करेगा, screen softening and P.I.B. यह दोनों में भी काम करेगा, मतलब आपका video जब आप ले रहे हो, किसी portrait का video ले रहे हो, पहले से यह अपने screen smooth कर रखा है, बाद में जाके आपको editing में कुछ करने का ज़रूत ही नहीं, by default मिल रहा है आपको जो भी है, तो ऐसे बहुत सारे चीज़े है, अब आप hands on उसका ले सकते हो, आपको one by one वो चीज़े use करके देखनी है, या camera perform कैसे कर रहा है, camera में speed wise बहुत जारे upgrade है, जैसे कि उसमें processor ही upgrade किया हुआ है, xpeed 7 का processor उसमें दिया हुआ है, xpeed 7 का processor क्या करेगा, fast है, बहुत fast है, पहले था xpeed 6, अभी है xpeed 7, तो हर चीज़ में fast होगे, वो focusing में almost 10 times better बोलोगे तो भी चले, वो 10 times better है, तो i auto focus पहले जैसे होता था और अभी जैसे होता है, आप देखोगे तो बहुत जबीन आसमन का फरक्यास में है, यह बहुत fast react करेगा, इसका जो focusing का algorithm भी है वो भी AI based है, तो focusing भी उतना strongly वो करेगा, ठीक है, अब hands-on one by one ले सकते हो, जिसको चाहिए, आपको इसमे देखोगे तो same as Z8 और Z9, जो flagship models in Econ में Z9 और Z8, same processor आपको इसमे भी मिल रहा है, Xpeed 7 का ठीक है, फिर body के ergonomics देखोगे तो वो भी थोड़े improved है, Z8 से slightly थोड़ा चोटा और Z6 2 से slightly थोड़ा असा बढ़ा, ऐसा body दिया है आपको तो mirrorless का वो जो एक था कि mirrorless में सब compact ही cameras आते है, तो वो अभी नहीं ठीक है, आशे क्या सर, तो इसका VFinder, world's brightest VFinder दिया है इसका, अब तक का सभी cameras में, world's brightest VFinder इसमें मिल रहा है आपको, ठीक है वो आप check कर सकते हो, ठीक है, dual memory card slot दिया हुआ है, एक CF express के लिए और एक normal SD के लिए, CF express आप का यूज करोगे, videos वगेरा जब आपको करने है, 4K videos, 6K videos करने हो, तो आपको चाहिए कि high speed का card आप यूज करो, तो उसमें CF express type B का card उसमें आपको दिया हुआ है, ठीक है, और आपको चाहिए कि फोटो लेने है, एक decent 300 Mbps का UHS 2 SD card यूज करना है, तो वो slot भी आपको चाहिए में दिया हुआ है, ठीक है, तो one by one या फिर group में आप camera देख सकते हो, मैं उसको reset कर देता हूँ एक बार, थाइस सकते हैं, अवो लेफा है, झाल झाल येस hands on ले सकते हो आप या फिर आपके भी कुछ ग्वेशन्स रहेंगे शरीफ ये camera डेलेलेटेड नहीं entire line-up जो ही Nikon का उसके related आपके कुछ questions रहेंगे, कुछ queries रहेंगे या फिर आपके पास existing जो camera है उसमें कोई एक feature ऐसा है जो इसमें नहीं है या आप पूछना चाहोगे कुछ improvement इसमें है क्या तो वो भी पूछ सकते हो questions आप अगर प्लान कर रहे हो अभी cameras दो या तीन लोगों के पास है बाकी के जो प्लान कर रहे है और आपको जो चीज चाहिए वो वो सब चीजे ये cameras में है क्या वो पूछ सकते हो ताकि फिर आगे जा क्या आपका requirement fulfill हो क्या आपने camera ले लिया और वो feature ही नहीं उसमें तो फिर क्या फाइदा ऐसा dynamic range dynamic range क्या होती है पता है आपको क्या करता है dynamic range गया करता है तो dynamic range क्या करता है कि अवो तो फिर आपका आगे part में सर कवर करेंगे, बट मोटा मोटा आपको एक आईडिया देते थो डाइनेमिक रिंज हाइलाइट्स और शैडोज के अच्छे से अच्छे आपको डीटेल दे, सेम टाइम पे लब हाइलाइट के डीटेल अच्छे मिल रहे हैं जितने shadows के मिल रहे हैं आप आगे जाके उसको editing में या फिर post processing में उसको recover कर सको for example shoot करते समय आपने एक black area लिया है बट shoot वो हो गया भी फिर बाद में जाके उस details को आपको recover करना है तो वो कर सकते हैं तो camera में उसका क्या कितने stop का dynamic range है तो अभी कितने भी camera में 15 प्लस टॉप के dynamic range से आते हैं जो कि बहुत अच्छा है आपको details recover करने में यह ना अब करेंगे में विए कोइस वाइप फिर अवर्ट टिर्बीक तरह कि तरफ कि अगया थे पिश्स बोडादों अब जाता है जो आड़ी ग्रेंगिए इस्टेंग से वह नहीं होता है तो आपको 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 अगया रही उसमें प्रता आएगा जो थो अमारी घ्रेदीं की वा भी सापर गारा है okay फोकसिंग पॉइंट में बहुत अभेट होगे है स्साथ पुपसिंग है फोकसिंग में बहुत ज़्यादा फास्ट है अभी currently सभी nos pics अगर अब आ फोकस वेढ़ में सिर्फ निकॉन की बात नहीं कर रहा आप एंटायर जितने camera से सबसे fast focusing अगर देखोगे तो इसमें मिलेगा ये segment में cinematic में तो बहुत ज़रूर हुथा कि follow focusing और वो focus detect करना है for example आपने अगर उसको switch किया videos पे तो अभी हम किसी एक subject को अभी इसको पहले हम wide पे दालेंगे c पे दालेंगे अभी मेरा subject यह है पहले के photographer या videographer के अगर तो आपने देखा रहेगा यहां से shot वाह लेके जाना है तो एक बड़ टाप किया है उसको tap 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 करते करते आगे जाते हैं बट अभी वैसा नहीं है एक बड़ टाप किया अपने camera ने उसको lock किया अब आप जूम कर रहे हो camera देखा और यह तो बहुत छोटी वह है right लब यह condition देखोगे तो slow है फिर भी बट यह condition में देखा लब ऐसे तो shoot नहीं करो गया बट extreme level पर camera कितना capable है वह दिखा रहा हूं मैं चोड़ रहा है कि वह I auto focus चोड़ेगा ही नहीं हो तो focusing इसका बहुत जादा strong compared to other cameras फिर आप इसमें photo shift करने तो आप just tap करो ना अभी मेरा इन पर है ठीक है मुझे पीछे चाहिए वापस इन पर चाहिए यह तो photos हो रहे है videos में दिखाता हो मैं आपको यह देखा अभी पीछे focus है है ना फिर इन पर आ गया यह जो jump कर रहा है focus इसका भी level आप decide कर सकते हो आपने जब touch किया तो वो focus तुरंत jump होना चाहिए या slowly shift होना चाहिए वो customization भी आप कर सकते हो उसके settings में जाब के ठीक है बट फिर आप इसके photo के sharpness के बारे में देखोगे तो almost अभी में for example 2500 के ISO पे shoot करूँगा आपका photo ठीक है अगर यह इतना ISO लेके बाकी camera में shoot करूँगा ना तो 101% grains आना चालो हो जाएंगे बट इसमें आपको grains दिखेंगे नहीं इसका low light performance भी बहुत अच्छा आप अब 2500 पर में photo ले रहा हूँ अब AI में कौन सा feature देखनें आपको screen softening पहले देखेंगे हम अभी off है तो off में उसने आप photo तो अल्रेड आप पर लेंगे off वाला photo ले लिया इसने अब वो on में कैसे लेगा वो दिखा देता हूँ सेम सेटिंग्स पच्छिस पाइसो कुछ भी नहीं कर रहे हम दिख रहा है आपको और वो smartly करेगा मतलब ऐसा लगेगा नहीं कि उसने screen soft किया है या आपने उसको artificially soft किया है ऐसा दिखाई नहीं रहेगा यह photo देखो यह पूरा sharp ओला image है हर चीज आपको इधर भी देखोग अब वो next वाला photo देखो अब वो next वाला photo देखो आपकी यह details देखो eyebrow के details सेम उसने वैसे ही रखी उसको soft करने के जूरत नहीं नहीं तो photo खराब होजा है बट चिन पे अगर आप देखोगे उसने जो soft किया है आपका beard और mustache भी जैसे के वैसे details है इसको भी soft नहीं किया दो photo में फरक सेम हम देखेंगे अभी वो वाला P.I.B. वाला अभी आपका for example meal model है तो आपने किया कि यह इसको fair किया ठीक है अब इनका एक photo लेके देखेंगे आ जाओ फिले एक off में लेके दिखाता हो तो आपको better understanding होगा off में कैसे आएगा off में as it is जैसे है जो अभी यह lights कैसे है थोड़े warm है तो यह camera photo कैसे दे रहा है ठीक है बट अभी वही चीज़ हम उसको on करेंगे mode 1 में जाएंगे आपको कौन सा चाहिए थोड़ा सा pale और यलोई तो यह देखा यह photo जो पहले आ रहा था warm चैला दिख रहा था इसमें मैंने थोड़ा fair करना चाहा और भी मैं अगर इसमें कस्टमाइजेशन करू फुली मुझे थोड़ा सा वह दिखाना है ऑदेखो कि यालग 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 सिर्फ तो स्रिफ पेस का स्किन वह डेटेक्ट करके उसको चेंज करने का काम कर रहे है तो AI टूल ये इस तरह से काम करेगा अब इसमें जो लेंस लगा हुए 24-120 का इसमें और अच्छी चीज यह है कि 5 एक्सिस का इसमें स्टाप्स कर सकता है अब स्टाप्स में क्या होता है इसका मतलब क्या अभी मैं अगर 50 mm यूज कर रहा हूं तो मेरा शटर स्पीड क्या है चाहिए ऐस पर रूल 50 से बेटर चाहिए है हम रूल यह है कि 50 से बेटर चाहिए तो 50 से उपर क्या होता है 60 तो अभी यह 60 होना चाहिए मैं इसके पार्च टॉप नीचे जाओंगा फिर भी एक लो तीन चार पाट वन बाइट्वेंटी पे मैं पोटो कैसे ले रहा हूं देखो किसी भी टाइप का स्टैबिल में खुद को नहीं कर रहा हूं व्यूज नहीं कर रह है ना लो लाइट में जब आप काम करते हो आप स्टिल हो जो एक अच्छे फोटो के लिए यहां पर मुझे कितना आइस हो यूज करना पट रहा था आपने देखा भी पच्छिस सो तो अभी मैं सीधा आ गया 500 पे और 500 पे मैंने फोटो लिया विदाउट एनी आप इसमें थोड़ा भी शेक दिखा दो किदर क्या शेक आया है तो इमेज स्टैबिलिजेशन एट स्टॉप पाइफ स्टॉप जो कमपन्सेट करता है वो क्या होता है एक्छल में मीनिंग यह होता है एक्छल रूल जो है उस बैरियर को तोड के मैं और नीचे आके फोटो अब हर सिचुएशन में तो आप ऐसे फोटो नहीं निकलोगे बट बहुत ऐसा सिचुएशन है जा लाइट भी कम है आपके बास फ्लैश भी नहीं है और करना है आपको तो फिर झाल सुएर मैं टेका थे प्लřाज भी कम है प्लिड भी कम कर सकता है